नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही आसान और सरल तरीके से heavy chest blouse cutting and stitching. जैसे आप लोग कमेंट करते हैं हैवी चेस्ट है तो हम उसके शोल्डर कितने लें, आरोमल कितने लें, तो यहाँ पे मैं आपको बहुत ही आसान और सरल तरीके से एक फार्मूला बताऊंगी कि हैवी चेस्ट है तो उसका हमें आरोमल और शोल्डर कितने लेने हैं और गले की लंबाई कितनी लेनी है। देखिए सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे, उसके बाद जो हमारा इस साड़ी का कपड़ा है इसकी कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम अस्तल को करेंगे डबल। देखिए इस तरीके से हमने अस्तल को कर लिया डबल। तो देखिए यहाँ पे हमारी जो चेस्ट है, जो पीछे का पार्ट है वो 21 इंच है, यानी ये 42 इंच का ब्लाउज है तो 21 इंच है और इसकी जो लंबाई है वो हमें ऐसे लेनी है 13.5 इंच है। तो देखिए यहाँ पे हमारे कपड़े की जो लंबाई है वो 15 इंच है और सबसे पहले हम यहाँ पे 21 इंच पे एक निशान लगाएंगे ऐसे। अब हमें यहाँ पे गुंजाइश लेनी है 3 इंच। अब देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है, छोटा बड़ा करना है, ऐसे करके छोटा बड़ा, उसके बाद ऐसे। अब देखिए यहाँ पे हमारा ये खुला वाला पार्ट है और यहाँ पे बंद वाला पार्ट है, तो यहाँ से देखिए ऐसे हमें शोल्डर लेने हैं 5.5 इंच, आरोमल लेने हैं 6 इंच और देखिए यहाँ पे हमें आधा इंच का ऐसे दूरी रखते हुए हमें ऐसे करके ऐसे मिलाना। गले की चौड़ाई हम यहाँ पे 2 इंच की रखेंगे कि कंधा गिरे ना। गले की लंबाई हम यहाँ पे जैसे ब्लाउज का जो गला है उससे नापेंगे। अब देखिए इसकी जो लंबाई वो 6 इंच है, तो इस तरीके से हम यहाँ पे बिल्कुल 6 इंच पे ही निशान लगाएंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं करना। और यहाँ से ऐसे गोलाई। देखिए सबसे पहले हमें ऐसे करके आरुमल हो गया। अब देखिए जो हमारा यहाँ पे लंबाई है, देखिए इसमें छोटा बड़ा पार्ट है, देखिए ये छोटा है, ये हमारा पीछे का है।
तो आगे का गला हमारा छः इंच का है, आधा इंच हमें ऐसे करके गोलाई में कटिंग करना है। ये झोल नहीं आएगी, यहाँ पे आपको आधा इंच जरूर ही कटिंग करना है। और देखिए वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए। और जो नए लोग हैं जो सिलाई सीखना चाहते हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब देखिए यहाँ पे हम तेरह इंच पे तीरे का निशान लगाएंगे, एक इंच यहाँ पे लेंगे ऐसे, और यहाँ पे टक्स का निशान आएगा हमारा दस इंच पे। अब देखिए पीछे का पार्ट हमारा इक्कीस इंच था, इक्कीस का हम ऐसे करके आधा करेंगे तो हमारा जो फिटिंग का कपड़ा है वो साढ़े दस इंच, साढ़े दस इंच, साढ़े दस इंच का अब आधा करेंगे यहाँ पे ऐसे करके। तो यहाँ पे अगर आप चाहें तो पाँच इंच का भी निशान लगा सकते हैं, क्योंकि साढ़े दस इंच का हम थोड़ा सा यहाँ पे एक कम ज़्यादा कर सकते हैं बस, और कुछ नहीं। तो यहाँ पे हम पाँच इंच पे भी निशान लगा सकते हैं और इस तरीके से भी निकाल सकते हैं, साढ़े दस इंच का आधा करके ऐसे करके। अब हमें दो दो इंच की दूरी रखनी है हर साइज में, ऐसे करके दो दो इंच की दूरी होनी चाहिए। एक निशान हमारा यहाँ पे आ जाए, ये हो गया। कैंची की कट लगा लेंगे यहाँ पे, दोनों साइड अच्छे से कट लग गए। और ये नीचे का तीरा, यहाँ पे जैसे हमने दो इंच की चौड़ाई ली है और गले को हम यहाँ पे लंबाई, जैसे हमारा पीछे का गला है ये हमारा आठ इंच का है, तो यहाँ पे हम गले को कुछ इस तरीके से बनाएंगे। देखिए पीछे की यहाँ पे जो प्लेट है नीचे की वो हम शोल्डर से बीच में निशान लगाएं। यहाँ पे कैंची के कट, पीछे का पार्ट हो गया। अब हमें बाजू निकालनी है। अब देखिए यहाँ पे कितनी चौड़ाई है, पंद्रह इंच की चौड़ाई है। तो देखिए हमें ऐसे करना है, ऐसे कर कम से कम यहाँ पे हमें नौ इंच लेना है।
अब देखिए यहाँ पे छः इंच है लंबाई। अब हमें इसमें लंबाई बढ़ानी है क्योंकि कस्टमर ने बोला कि थोड़ी लंबाई ज़्यादा रखना, तो हम यहाँ पे दस इंच की बाजू बनाएंगे। तो यहाँ पे लेंगे हम ग्यारह इंच। यहाँ पे लेंगे हम चार इंच, इसको हमें ऊपर के साइड ऐसे लेके जाना है। और यहाँ पे जुड़ा हुआ है, इसको हम ऐसे करके जोड़ेंगे। देखिए यहाँ पे जो भी है हम पे पट्टी वो जोड़ लेंगे। देखिए ऐसे करके हमें पट्टी को जोड़ना है। अब देखिए यहाँ पे हम कपड़े को करेंगे डबल, ऐसे डबल किया। सबसे पहले हमें पीछे का पार्ट रखना है। और यहाँ पे रखेंगे हम आगे का पार्ट और यहाँ पे रखेंगे नीचे का तीरा। ये हो गया। इसकी कटिंग हम बाद में करेंगे, पहले अच्छे से हम इसको जोड़ लेंगे। तो अगर आप लोग इसकी स्टिचिंग देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल में देख लें, मैंने बहुत आसान और सरल तरीके से स्टिचिंग भी बताई है। तो यहाँ पे देखिए तीरा हो गया नीचे का और ये हो गया ऊपर का पार्ट। अब हमें बाजू निकालनी है। तो देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऐसे करके रखना है हमें। तो जैसे हमारा अस्तर में जोड़ आया है इसी तरीके से हमें यहाँ पे भी जोड़ना पड़ेगा कपड़ा, क्योंकि ये जो बॉर्डर वाला कपड़ा है, अगर सिंपल कपड़ा होता तो हम ऐसे भी निकाल सकते, देखिए ऐसे भी निकाल सकते। तो यहाँ पे हमें जोड़ लगाना पड़ेगा, अलग-अलग जोड़ेंगे। अब देखिए।
अब देखिए यहाँ पे हम ऐसे करके अस्तर को अलग जोड़ेंगे और साड़ी का जो कपड़ा है उसको अलग जोड़ेंगे, ऐसे करके, ऐसे अलग अलग जोड़ना हमें। सबसे पहले अस्तर जोड़ेंगे, उसके बाद ये साड़ी का कपड़ा है उसको जोड़ेंगे। अब देखिए चौड़ाई कम थी, बॉर्डर नहीं था, कपड़ा हमें अलग से नहीं मिला है और ये जो थोड़ा कटिंग में ये बॉर्डर मिला है तो इससे हमारा यहाँ पे जोड़ नहीं आता, तो हमें ये सिंपल ही कपड़ा लगाना और पीछे की साइड आएगा। देखिए कई बार मैंने आपको बताया कि जब भी हमारी बाजू की जो कपड़े की चौड़ाई कम होती है ना, तो हम ये जोड़ लगाते हैं, पीछे की साइड आता है और दिखाई भी नहीं देता है। तो जब भी आपकी चौड़ाई कम है तो आप लोग ऐसा ही करेंगे, इसमें जोड़ लगाएंगे पीछे की साइड बाजू में। तो देखिए यहाँ पे मैंने बाजू की कटिंग और हैवी चेस्ट के बारे में बताया। अब देखिए आप लोग देखेंगे कि हमारा बयालीस चेस्ट का ब्लाउज है और इसके शोल्डर या आरोमल मैंने कम लिए, अड़तीस, चालीस, बयालीस, छह इंच के आरोमल, साढ़े पाँच इंच के शोल्डर, क्योंकि डीप गला है वो ही चलेंगे। और इसी से आप लोगों को लगता है कि शायद हम कैसे कटिंग करें, कैसे लें, ऐसा कुछ नहीं है। आप हैवी चेस्ट का कर रहे हैं तो भी उतने ही शोल्डर आरोमल लेते हैं, और जब हम यहाँ पे बत्तीस चौंतीस चेस्ट का Blouse Cutting करते हैं तो हम थोड़े से साढ़े पाँच इंच के आरोमल लेते हैं और पाँच या साढ़े पाँच इंच के शोल्डर लेते हैं। अब देखिए चेस्ट कम हो सकती है लेकिन शोल्डर और आरोमल एक बराबर होते हैं, थोड़ा उन्नीस बीस का फर्क होता है। चेस्ट हमारी बयालीस है, चालीस है तो हम छह इंच के आरोमल लेंगे, साढ़े पाँच इंच के शोल्डर लेंगे। अगर हमारी चेस्ट यहाँ पे बत्तीस, चौंतीस, तीस है, साढ़े पाँच इंच हम शोल्डर लेंगे और आरोमल साढ़े पाँच इंच के लेंगे, बस इतना ही फर्क है। शोल्डर सबके बराबर होते हैं, देखिए एक थोड़ा फर्क हो तो हो, लेकिन शोल्डर सबके बराबर होते हैं, आपको डरना नहीं है। हैवी चेस्ट का भी कटिंग कर सकते हैं और थोड़ा कम है उसका भी कटिंग कर सकते हैं। देखिए जैसे मैंने आपको बताया, अगर आप लोग स्टिचिंग देखना चाहते हैं गले को कैसे तैयार किया जाता है, तो प्लीज आप हमारे चैनल में देख लें, बहुत आसान और सरल तरीके से स्टिचिंग बताइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, प्लीज हमें सपोर्ट कीजिए। और जैसे मैंने आपको बताया, जो सिलाई सीखना चाहते हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।